नमस्कार साथियों, मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. आज मैं आपको जानकारी देने आया हूं एक बहुत ही बेहतरीन और paramedical फील्ड के इस प्रकार के कोर्स जिनमें रोजगार की संभावना बहुत ज़्यादा है। यानी मैं बात करने आया हूं उत्तर प्रदेश अटल बिहारी मेडिकल यूनिवर्सिटी के द्वारा paramedical में बीएमएलटी, बीआरटी और बीओटी जैसे कोर्सेज करवाए जाते हैं। तो आखिरकार एक यूपी का स्टूडेंट यूपी के गवर्नमेंट या प्राइवेट paramedical कॉलेज में किस प्रकार एडमिशन ले सकता है, कब उसके फॉर्म भरे जाएंगे, क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, कब कोर्स में एडमिशन के लिए प्रवेश परीक्षा होगी, एंट्रेंस एग्जाम का क्या paper pattern रहेगा, क्या अदर स्टेट के बच्चे फॉर्म भर सकते हैं, क्या paramedical कर लेने के बाद क्या बेनिफिट है, paramedical में बेस्ट paramedical कोर्स कौन सा है, इस पर हम बात करने वाले हैं। देखिए बच्चों, जब बात paramedical की आती है तो paramedical में मेरे प्यारे साथियों वैसे तो बहुत सारे कोर्सेज है। UP PARAMEDICAL की अगर मैं बात करूं तो मैं आपको एक अटल मेडिकल यूनिवर्सिटी का जो है एडमिशन ब्राउचर दिखा देता हूं और इसमें आपको paramedical के जितने भी कोर्सेज उत्तर प्रदेश की जो अटल मेडिकल यूनिवर्सिटी करवाती है उन सभी की जानकारी दी हुई है। बच्चों, ये जो paramedical डिग्री कोर्स हैं ये चार वर्षीय डिग्री कोर्सेज होते हैं और इन चार वर्ष के पाठ्यक्रम में ट्वेल्थ बायो का और ट्वेल्थ मैथ का बच्चा अप्लाई कर सकता है। बायो के बच्चे को यहां प्रायोरिटी मिलती है क्योंकि बायो वाले बच्चों के लिए ज्यादा कोर्सेज हैं और मैथ वाले बच्चों के लिए केवल दो ही कोर्सेज हैं, वो भी मैं दिखा दूंगा, ठीक है ना। और यूपी में बहुत अच्छे कॉलेज हैं paramedical के और आपको तो पता ही है बच्चों, paramedical कोर्सेज करने के बाद हॉस्पिटल के अंदर जितनी भी बच्चों लेब है जहां आप ब्लड टेस्ट करवाते हैं या जो एक्सरे की है या ऑपरेशन थिएटर है, वहां पर एज ए असिस्टेंट के तौर पर मेरे दोस्तों जो हैं paramedical स्टाफ काम करते हैं।
और इसके अलावा बच्चों, ये एक ऐसा फील्ड है जिसमें बहुत ही अच्छा पेमेंट मिलता है और तुरंत जॉब मिल जाती है। देखिए कौन कौन से कोर्सेज हैं उत्तर प्रदेश में जो अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी के द्वारा करवाए जाते हैं। मैं आपको बता दूं, यूपी में बच्चों एक एग्जाम लगता है पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन के लिए, उसे बोलते हैं सी पेट। सी नेट लगता है नर्सिंग के लिए और सी पेट लगता है पैरामेडिकल के लिए, जिसकी फुल फॉर्म है कॉमन पैरामेडिकल एंट्रेंस टेस्ट, है ना। अब देखोगे अगर आप इसमें तो देखिए बच्चों कौन कौन से कोर्सेज हैं। सबसे पहला कोर्स है आपका bachelor in medical laboratory science, BMLS। वैसे इसे BMLT भी बोलते हैं। ये सबसे बेस्ट कोर्स है पैरामेडिकल का, सबसे बेहतरीन। इसके बाद नंबर दो पे अगर कोई अच्छा कोर्स है तो वो है आपका ये BSc in medical radiology and imaging technology, BMRIT। इसे कहीं पर BRT भी बोलते हैं, है ना। तो ये बहुत अच्छा कोर्स है। नंबर तीन पे अगर कोई कोर्स अच्छा है तो वो है BSc in operation theatre technology, इसे BOTT बोलते हैं। नंबर चार पे बच्चों अगर कोई अच्छा कोर्स है तो वो है आपका bachelor in bachelor of physiotherapy, BPT। बहुत शानदार कोर्स है बच्चों। इस ये करने के बाद आप फिजियोथेरेपी डॉक्टर बनते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट आपका जो कोर्स है वो है बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री, इसे कई बार बीओटी भी बोलते हैं और बी ऑप्स भी बोलते हैं। इसके बाद में लास्ट जो है वो है बैचलर ऑफ ऑक्यूपेशनल थेरेपी, ये बीपीटी के जैसा ही एक कोर्स है। इसके बाद है bachelor in audiology and speech language pathology, BASLP। ये बच्चों कोर्सेज हैं आपके सामने one two three four five six और सेवन, टोटल सात कोर्स है बच्चों, है ना। इन सात में से अगर मेरे को कोई पूछा जाए कि सर टॉप टू कोर्स कौन से हैं, तो मैं यही कहूंगा बच्चों, टॉप टू में अगर किसी का नंबर लगेगा तो एक तो बीएमएलटी का लगेगा और दूसरा बीआरआईटी का लगेगा। बीएमएलटी में बीएमएलएस नाम लिखा हुआ है आपके, ठीक है ना, बिल्कुल। तो ये कोर्सेज सबसे अच्छे हैं। अब हम बात करेंगे कि इनके फॉर्म कब आएंगे।
देखो बच्चों, फॉर्म कौन भर सकता है ये मैंने बता दिया। जो बच्चे अभी ट्वेल्थ में स्टडी कर रहे हैं या जो ट्वेल्थ पास आउट हैं वो बच्चे फॉर्म जो है अप्लाई कर सकते हैं, है ना। यूपी का बच्चा जो है वो फॉर्म भरेगा तो उसे गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों कॉलेज में एडमिशन लेने का मौका मिलेगा। अदर स्टेट का बच्चा भी फॉर्म भर सकता है, लेकिन उसे केवल प्राइवेट कॉलेज में ही एडमिशन मिलेगा, है ना। बिल्कुल। तो मेरे दोस्तों ट्वेल्थ वाले बच्चे जो हैं, जो अभी स्टडी कर रहे हैं या पास आउट हैं, वो फॉर्म लगा सकते हैं। बायो वाले बच्चे भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और मैथ वाले बच्चे भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन प्रायोरिटी ज्यादातर कोर्सेज में किसको है? बायो वाले बच्चे को। मिनिमम एज क्राइटेरिया क्या है यहाँ पे? सत्रह वर्ष है बच्चों मिनिमम एज क्राइटेरिया, और मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है बच्चों, ठीक है ना। मिनिमम आपकी सत्रह वर्ष उम्र होनी चाहिए, यानी आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है बच्चों वो या तो दो हज़ार सात या दो हज़ार सात से कम, या तो दो हज़ार सात हो या दो हज़ार सात से कम हो, आपकी डेट ऑफ बर्थ दो हज़ार आठ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बिल्कुल। क्या सर एक स्टूडेंट paramedical का और BSc नर्सिंग का दोनों का फॉर्म लगा सकता है क्या? हाँ बिल्कुल, दोनों का फॉर्म लगा सकता है और दोनों का अलग अलग दिन एग्जाम होता है, एक साथ नहीं होता, ठीक है ना। अब बात करते हैं paper pattern की, क्योंकि बच्चों इन कोर्सेज में एडमिशन के लिए आपको प्रवेश परीक्षा देनी पड़ेगी, एंट्रेंस एग्जाम होता है यूपी में, है ना। तो उस एंट्रेंस एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, तो देखिए बच्चों, एंट्रेंस एग्जाम जो होगा उसमें फिजिक्स के जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके टोटल आने वाले हैं बच्चा। वैसे इन्होंने पांच सेगमेंट बच्चों यहां पर बनाए हैं, ठीक है ना। टोटल कितने सेगमेंट बनाए इन्होंने? पांच सेगमेंट आपके जो हैं इन्होंने बनाए हैं। तो चालीस जो क्वेश्चन है बच्चों वो आपके आएंगे फिजिक्स के, चालीस जो क्वेश्चन है वो आएंगे आपके केमिस्ट्री के, चालीस क्वेश्चन आपके आएंगे बायोलॉजी के, और मैथ वाले बच्चों के मैथ के आएंगे, ठीक है बिल्कुल। इसके बाद में चालीस क्वेश्चन आपके आएंगे बच्चों जो हैं इंग्लिश और जीके के, ठीक है ना। मैंने मेरे साथियों थोड़े कम बता दिए हैं, ये पचास पचास होंगे, चालीस चालीस नहीं। कितने कितने होंगे? पचास पचास क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना, फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे। तो ये आपका जो पेपर के अंदर क्वेश्चन का क्राइटेरिया रहेगा, मैं अलग से आपको बता दूं। चलो देखिए बच्चों, फिजिक्स के कितने क्वेश्चन रहेंगे? पचास क्वेश्चन। केमिस्ट्री के कितने क्वेश्चन रहेंगे? पचास क्वेश्चन। बायोलॉजी के कितने क्वेश्चन रहेंगे? पचास क्वेश्चन। और बच्चों इंग्लिश और जीके, इंग्लिश और जीके, इसके भी कितने क्वेश्चन रहेंगे? 50 क्वेश्चन। टोटल पेपर में क्वेश्चन कितने आएंगे बच्चों? 200 क्वेश्चन आने वाले हैं। और पेपर में आपको टाइम मिलेगा तीन घंटे का। कितना टाइम मिलने वाला है? तीन घंटे का टाइम मिलेगा। और बच्चों नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, याद रखना, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। नेगेटिव मार्किंग क्या बच्चों? नहीं होगी, है ना, बिल्कुल जी। अब रही बात syllabus की, तो syllabus इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का पूछा जाएगा। इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों का जो है syllabus इस एग्जाम में पूछा जाएगा बच्चों। पेपर किस मीडियम में होगा? पेपर बच्चों आज से पहले तो इंग्लिश में होता था, लेकिन इस बार संभावना है कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में हो सकता है। इसके लिए हम लोग भी प्रयास कर रहे हैं और यूनिवर्सिटी में कई बच्चे भी गए हैं, गार्जियन भी गए हैं, ठीक है ना। व्यक्तिगत तौर पर मेरी कई बार इस मुद्दे पे बात भी हुई है। तो इस बार पूरा चांस है कि पेपर आपका दोनों मीडियम में होगा, ठीक है ना, बिल्कुल। फिर भी आप बच्चों बाई लैंग्वेज पढ़ते रहो, हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं, मैं उनको कहूंगा फिलहाल आप बाई लैंग्वेज पढ़ते रहो जब तक ऑफिशियल साइट पे अपडेट ना आए, ठीक है ना, बिल्कुल जी। अब देखिए बच्चों, ये पूरी जानकारी मैंने आपको paper pattern को लेकर बता दी। कॉमन paramedical एंट्रेंस टेस्ट 2024, ये उसका जो है पूरा paper pattern रहने वाला है। अब सर इसकी हम तैयारी कैसे करें, तो देखिए उत्तर प्रदेश के बच्चों के लिए सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म है Vijay Education, जहां पे हम बहुत अच्छी तरह से आपको पढ़ा रहे हैं बच्चों। आप Vijay Education का app download कर लो, गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के Vijay Education सर्च करो और अपना app download कर लो। app download करने के बाद में ऐप के अंदर आपको जो है ये अटल बैच मिलेगा paramedical के लिए। इस बैच को ज्वाइन करो। इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, नर्स जो है आपके जीके और इंग्लिश ग्रामर सारे सब्जेक्ट हम लोग जो है इस बैच में पढ़ा रहे हैं। आप सिस्टमेटिक उसकी क्लास देखते रहो, ठीक है कि नहीं। फॉर्म कब आएंगे? अप्रैल में फॉर्म आएंगे। एग्जाम कब होगा paramedical का? लगभग बच्चों जुलाई में होगा, है ना। एंट्रेंस एग्जाम कब लगेगा? जुलाई में लगेगा। जब बच्चों आप ऐप को डाउनलोड करेंगे ना, ऐप में आप अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए। ऐप में मोबाइल नंबर डालोगे तो वहां आपको कोर्सेज की लिस्ट दिखेगी। कोर्सेज पे जैसे ही आप क्लिक करोगे ना बच्चों, तो वहां या तो आपको बाय नाउ का ऑप्शन दिखेगा और या बच्चों ऑप्शन दिखेगा I am interest का, I am interested, है ना। जहां मेरे दोस्तों कोर्स के नीचे या तो बाय नाउ का ऑप्शन दिखेगा और या I am interested का ऑप्शन दिखेगा, है ना? बिल्कुल। तो अगर आप कोर्स बाय करना चाहते हैं तो I am interested पर या बाय नाउ पर क्लिक करोगे। क्लिक करते ही या तो सीधा अंदर ऐप के अंदर पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा और या बेटा पेमेंट करने के लिए आपके एसएमएस वाले एसएमएस बॉक्स में, मैसेज वाले इनबॉक्स में पेमेंट की लिंक आ जाएगी। तुरंत उस लिंक पे क्लिक करके जैसे ही पेमेंट करोगे तुरंत आपका ऐप के अंदर बैच जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है ना। और मेरे प्यारे साथियों, अगर आप पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं या आपके पास में ऑनलाइन पेमेंट की सुविधा नहीं है तो आप हमारे जो ये नंबर दिख रहे हैं ना, आप इन नंबरों पे व्हाट्सएप मैसेज कर दो। और ये नंबर सारे के सारे बच्चों फोन पे, गूगल पे और पेटीएम से जुड़े हुए हैं। इन नंबरों पे ऑनलाइन पेमेंट करवा के उसका स्क्रीनशॉट भेज दो। हमारी टीम तुरंत आप जो भी नंबर बताओगे उस पर कोर्स एक्टिवेट कर देगी और आप ऐप में क्लास देखते रहो और पढ़ते रहो, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल जी। मेरे प्यारे साथियों, आप इन नंबरों पे कॉल भी कर सकते हैं और अगर लाइन बिजी आती है तो आप इन नंबरों को सेव करके मोबाइल में और इन पे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, ठीक है ना? बिल्कुल जी। अब देखिए बच्चों, मैं आपको यहाँ पे कॉलेज भी दिखाने वाला हूं कि भाई कौन कौन से ऐसे कॉलेज हैं जिनसे आप PARAMEDICAL कोर्स कर सकते हो। और मैं एक मैथ वाले बच्चों की अभी बात कर रहा था, ठीक है, मैं वो भी बताता हूं। देखो बच्चों, पिछले साल 2023 में एग्जाम कब हुआ था पता है आपको? 2023 की ये डेट है। देखो 2023 में 2 मई से फॉर्म भरे जाने स्टार्ट हुए थे। मई से लेकर के फर्स्ट जून तक आपके फॉर्म भरे गए थे। 18 जून को आपका एंट्रेंस एग्जाम था PARAMEDICAL का। इस बार चांस है जून लास्ट या जुलाई फर्स्ट में होने का, ठीक है ना? बिल्कुल जी। और बच्चों ये फॉर्म जो है कौन सी वेबसाइट पर भरे जाएंगे, तो वेबसाइट है बच्चों आपकी ये देखिए www.abvmuup.edu.in, इस वेबसाइट पे ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है ना। मैथ वाले बच्चों के लिए कौन से PARAMEDICAL कोर्स हैं वो भी बता देता हूं। और ये एग्जाम जो है बच्चों वो कौन कौन से सेंटर पर होगा, तो यूपी के लगभग सभी जिलों में एग्जाम का सेंटर है, ठीक है ना? बिल्कुल जी। अब देखिए, मैं आपको यहां पे बताने वाला था कि जो मैथ के बच्चे हैं उनके लिए कौन से PARAMEDICAL कोर्स हैं। मैथ वाले बच्चों के लिए केवल दो ही PARAMEDICAL कोर्स हैं, एक तो ऑप्टोमेट्री है और एक है bachelor audiology and speech language pathology. ये दो ही ऐसे कोर्स हैं जो मैथ वाले बच्चे कर सकते हैं, जबकि बायो वाले बच्चे तो सारे ही कोर्स कर सकते हैं। क्या सर इन सभी कोर्स के लिए अलग-अलग एग्जाम देना पड़ेगा क्या? नहीं, एग्जाम एक ही देना है। एग्जाम के बाद जब रिजल्ट आएगा और काउंसलिंग होगी, काउंसलिंग के समय आपको कोर्स भरना पड़ेगा कि भाई आपको किस कोर्स में एडमिशन लेना है। उस समय मेरा निवेदन है कि आप नंबर एक वाला कोर्स भरना और नंबर चार वाला कोर्स भरना, ठीक है ना? बिल्कुल जी। अब देखिए बच्चों, ये बात आपके समझ आ गई। अब लास्ट में एक बार आप कॉलेज देख लीजिए, ये आपके कॉलेज हैं, ठीक है ना। सबसे पहला है faculty of paramedical science UP UMS, ये इटावा के अंदर कॉलेज है, बहुत ही शानदार कॉलेज है यूपी का, ठीक है ना। इसके बाद अगला है बच्चों Homi Bhabha cancer hospital and paramedical college, ये वाराणसी के अंदर है, ये भी बहुत अच्छा कॉलेज है। नेक्स्ट है आपका केजीएमयू किंग जॉर्ज यूनिवर्सिटी, और किंग जॉर्ज यूनिवर्सिटी में बच्चों BSc नर्सिंग भी है और PARAMEDICAL भी है, बहुत ही अच्छी यूपी की सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी है, नंबर वन कॉलेज है बच्चों ये। इसके बाद में आपका है एलपीएस। एलपीएस जो इंस्टीट्यूट है बच्चों ये कानपुर के अंदर है, ये भी एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है। अगला है आपका एसजीपीजेएमएस, ठीक है, ये संजय गांधी मेरे दोस्तों इंस्टीट्यूट है, ठीक है, ये भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है और बहुत शानदार कॉलेज है, अच्छा कॉलेज है। इसके बाद में नेक्स्ट कॉलेज की तरफ चलें तो नेक्स्ट है आपका महारानी लक्ष्मीबाई कॉलेज, ये आपका झांसी के अंदर है बच्चों, ठीक है, आप देख सकते हैं। इसके अलावा बच्चों अगर अपन बात करें तो बहुत सारे PARAMEDICAL कॉलेज भी हैं, ठीक है, यूपी के अंदर आप देख सकते हैं, और ये इसकी पूरी लिस्ट है। इन सभी कॉलेजों में एडमिशन बच्चों एग्जाम देने के बाद ही मिलेगा, यूपी में डायरेक्ट एडमिशन नहीं होता है, पहले आपको एग्जाम देना पड़ता है, चाहे प्राइवेट कॉलेज हो या गवर्नमेंट कॉलेज, ठीक है ना। बिल्कुल जी, कॉलेज बहुत हैं, सीटें बहुत हैं, ठीक है बच्चों, बिल्कुल। तो एडमिशन के फॉर्म अगले महीने या अप्रैल में आ जाएंगे, आप तो अपनी तैयारी शुरू करिए एंट्रेंस एग्जाम के लिए, अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you so much, thank you ji.